Students, uh, today we will learn about HELLP syndrome and a rare cause of abdominal pain in pregnancy. और this is from midwifery and gynecology. Okay, तो ऑब्वियसली जब एब्डोमिनल पेन है ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी तो Midwifery and Gynecology से ही लिया गया है। तो ये टॉपिक आज हम देखेंगे इस वीडियो में। तो जो नए व्यूवर्स हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है, मीन जो घंटी का निशान है, उसको भी प्रेस कर लें, जिससे कि जो भी वीडियो इसमें अपलोड की जाती हैं और उसको नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं तो उससे आप भी बेनिफिट ले पाएँ। तो उसका नोटिफिकेशन आपको अपना आप ही मिल पाएगा जब आप सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन है जो उसे प्रेस कर देंगे। तो अगर आपके काम के तो ले लीजिएगा, आपके काम के नहीं तो स्किप कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए HELLP syndrome क्या होता है। तो HELLP syndrome जो होता है वो एक ग्रुप ऑफ सिम्टम है, ठीक है। मतलब है HELLP syndrome क्या है, ग्रुप ऑफ सिम्टम है जो कि कहाँ कब होता है, जबकि जब वुमेन जो होती है वो प्रेग्नेंट होती है उस समय ये अकर होता है, ठीक है। ड्यूरिंग दी प्रेगनेंसी ये HELLP syndrome डेवलप होता है, ऐसे सिम्टम आते हैं। तो इसका फुल फॉर्म है कि HELLP syndrome क्या है ये देख लीजिए आप। एच फॉर हीमोलाइसिस, यानी कि जो हीमोलाइसिस का मतलब होता है breakdown of red blood cell, यानी कि आरबीसी का ब्रेकडाउन हो जाना। और ईएल का मतलब होता है एलिवेट, जो एलिवेटेड लिवर एंजाइम, यानी कि जो लिवर एंजाइम है उनका इंक्रीज हो जाना, बढ़ जाना। और जो एलपी का मतलब होता है लोअर प्लेटलेट्स काउंट, यानी कि जो प्लेटलेट्स के जो काउंट होते हैं वो कम हो जाना। तो ये पूरा हो गया फुल फॉर्म HELLP का। तो ठीक है, H for haemolysis, E L for elevated liver enzyme and LP for low platelets counts. Okay, तो this is the HELLP syndrome. तो आप देखिए कि जो HELLP syndrome होता है वो इट इज़ अ रेयर होता है, मतलब ये बहुत कम होता है, बट एक सीरियस कॉम्प्लिकेशन होता है जो कि जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनको अफेक्ट करता है। और ये अगर इफ़ डिटेक्टेड ऑन टाइम, अगर इसको टाइम से पता लगा लिया जाए तो इट कैन बी ट्रीटेड, ठीक है, ये ट्रीट किया जा सकता है। एंड जो मदर होते, मदर और जो बेबी है उसको क्या किया जा सकता है, प्रिवेंट किया जा सकता है, किससे, आने वाले जो हार्म्स होते हैं उससे उसको बचाया जा सकता है, मदर को और बेबी को, अगर इसका टाइम से पता चल जाए तो। ये तो हो गया HELLP syndrome, ठीक है। अब हम, अब ये मैंने आपको बता दिया, इसके कॉजेज़ देखते हैं। तो जो कॉजेज़ होते हैं HELLP syndrome के वो जो है अननोन है, यानी कि जो मेन कॉज है वो तो अननोन है, ठीक है। तो इट कंसीडर, मतलब इसको हम जो होता है टू बी, इसको वेरिएंट मान लेते हैं, अ, मानते हैं प्री एक्लेम्पसिया का, यानी कि एक, एक एक्लेम्पसिया का ही टाइप इसको मान, मानते हैं, ठीक है। और समटाइम जो sometime the presence of HELLP syndrome is due to an underlying disease, यानी कि कभी-कभी ये जो होता है अंडरलाइंग डिजीज़ के वजह से होता है, जैसे कि है एंटी फॉस्फोलिपिड सिंड्रोम होता है, उसके वजह से ये होता है। तो ये जो होता है एंटी फॉस्फोलिपिड क्या होता है कि एक ये ऐसा डिसऑर्डर होता है कि in which the immune system मतलब mistakenly attack normal protein in our body blood ना, मतलब हमारे जो ब्लड में जो प्रोटीन होते हैं उसको वो क्या कर लेते हैं, जो हमारे ही जो इम्यून सिस्टम होते हैं उसको मतलब वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं और वो उसको मिस्टेकली उसमें क्या करते हैं, अटैक करते हैं, ठीक है। तो anti phospholipid syndrome can cause blood clot to form within the arteries, vein and organ, ठीक है। जब ये इस तरीके से करते हैं तो जो एंटी सिंड्रोम, जो एंटी फॉस्फोलिपिड सिंड्रोम होता है वो क्या कॉज करता है कि जो ब्लड क्लॉट कर लेगा वो हमारी मतलब उसमें ये होता है कि जो आर्टरीज होती हैं यानी कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं और जो ऑर्गन्स होते हैं उनमें भी वो क्लॉट फॉर्मेशन करेगा। तो इट कैन जो होता है also cause miscarriage and still birth. तो ये, ये भी, ये भी कॉज करता है। जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनका जो बेबी का जो होता है मिसकैरेज हो जाता है, और या अगर बेबी बॉर्न भी हो रहे हैं तो वो स्टिल बर्थ होते हैं। तो ये वाली प्रॉब्लम होती है एंटीफॉस्फोलिपिड में। तो ये इसमें अंडरलाइन जो डिजीज़ कंडीशन होती है उसकी वजह से भी कॉज होता है, ऐसा माना गया है। तो जो HELLP SYNDROME होता है वो जो होता है वन थाउजेंड प्रेगनेंसीज में से वन टू टू में कम से कम देखने को मिलता है, ठीक है। और जो वुमेन होती हैं जो जिसमें मतलब प्री एक्लेम्पसिया वाली और एक्लेम्पसिया वाली, तो उन कंडीशन में ये ज़्यादा डेवलप होगा, मतलब ten percent to twenty percent pregnancies ऐसी होती हैं जिसमें कि ये मतलब प्रेग्नेंट हो, मतलब प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। कहने का मतलब क्या है कि जो वन थाउजेंड प्रेगनेंसीज में से मतलब अप्रॉक्स माना गया लगभग जो होता है एक से दो में ये देखा जाता है, ठीक है। प्री एक्लेम्पसिया एंड एक्लेम्पसिया वाली जो वुमेन में ये कंडीशन जो होती है टेन से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक जो प्रेगनेंसीज होती है उसमें डेवलप होती है प्री एक्लेम्पसिया और एक्लेम्पसिया वाली में, ठीक है। और इसके जो रिस्क फैक्टर होते हैं HELLP SYNDROME के, एक तो होता है एज, अगर ग्रेटर है यानी कि एज मोर देन थर्टी फाइव होगी तब भी ये कॉज होगा। अगर उसकी जो ओबेसिटी है वो ज़्यादा मतलब ओबेस, ओबेज है जो वुमेन उनमें कॉज होगा, जो प्रेग्नेंट वुमेन है ओबेज है और हिस्ट्री जो उनकी है वो प्री, प्री एक्लेम्पसिया की हिस्ट्री है और डायबिटीज़ की हिस्ट्री, रीनल डिजीज़ की हिस्ट्री है, मल्टीपल, मल्टीपल बर्थ की हिस्ट्री है और हाई ब्लड प्रेशर की हिस्ट्री है, तो उनके चांसेस ज़्यादा होते हैं, ये इसके लिए रिस्क फैक्टर होते हैं, ठीक है। और जो most often health helps develop during the third trimester, ठीक है। तो मोस्ट मतलब होता है मतलब कि जो मोस्ट ऑफ देम मतलब मोस्ट ऑफ टाइम मतलब अक्सर जो HELLP जो ये HELLP SYNDROME होता है ये प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर यानी कि जो मतलब बिटवीन द ये twenty six to forty weeks of gestation यानी कि इस टाइम का जो जेस्टेशन पीरियड होता है उस समय ये ज़्यादा डेवलप होता है HELLP SYNDROME, इसके चांसेस होते हैं, ठीक है, यानी कि थर्ड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में। और some time it develop in week, Week after a baby is born, यानी कि जब बेबी का बॉर्न हो जाता है, यानी कि जब बेबी का मतलब कभी कभी क्या होता है कि ये तब डेवलप होता है जब बेबी का बर्थ हो जाता है और बर्थ के जो होता है वो विद इन मतलब उसके कुछ टाइम बाद ये डेवलप हो जाएगा, यानी कि वन वीक के बाद ये जो होता है वो डेवलप हो जाता है, ठीक है। और जो मैनी वुमेन होती हैं वो हाई ब्लड प्रेशर जिनमें होता है तो and are diagnose with the pre eclampsia, जो वुमेन होती है जिन जो प्री एक्लेम्पसिया का जिनको डायग्नोज हुआ होता है, हाई ब्लड प्रेशर हुआ होता है before they develop HELLP syndrome, ठीक है। तो इससे मतलब है कि कुछ मतलब जो HELLP SYNDROME होता है वो आ, मतलब बोला जाता है कि जो वुमेन होती हैं उनमें क्या होता है, हाई ब्लड प्रेशर होता है और आ, मतलब HELLP SYNDROME उनमें डेवलप होने से पहले उन्हें प्री एक्लेम्पसिया का भी डायग्नोज किया जाता है, ठीक है। प्री एक्लेम्पसिया में भी हाई ब्लड प्रेशर होता है, उसके बाद हम देखेंगे, उसको भी देख लेंगे, वो भी लेक्चर में इसमें दे दूँगी। तो उसमें भी क्या होता है, हाई मतलब हाई ब्लड प्रेशर होता है तभी प्री एक्लेम्पसिया कॉज होता है। तो ये जो सम केसेस होते हैं HELLP SYNDROME क्या होता है, वो first warning of pre eclampsia. तो कहने का मतलब है कि जो HELLP SYNDROME होता है इसमें भी ब्लड प्रेशर वाली प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए हम इसको प्री एक्लेम्पसिया का वार्निंग सिम्टम मानते हैं, यानी कि इसका लक्षण है कि अब प्री एक्लेम्पसिया के चांसेस बढ़ गए हैं। तो रिस्क फैक्टर जो होता है वो कभी कभी क्या होता है मिस डायग्नोज भी होता है, जैसे कि फ्लू और अदर वायरल इलनेस से और गॉल ब्लैडर डिजीजेस से, मतलब उनके सिम्टम्स जो होते हैं इसी टाइप के होते हैं, तो कभी कभी ये मिस डायग्नोज भी हो जाता है। और हेपेटाइटिस हो गया, इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पर्पुरा हो गया, मतलब आईटीपी एंड ल्यूपस फ्लेयर हो गया, थ्रोम्बोटिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक जो पर्पुरा होता है उसकी वजह से हो गया, यानी कि जो आईटीपी होता है, यानी कि जो थ्रोम्बोसाइटोपेनिक जो पर्पुरा होता है, ये एक लो लेवल जो होता है, low level of blood clot होता है, यानी कि इसमें ब्लड क्लॉटिंग की जो वो होती है, मतलब उसकी जो एबिलिटी होती है वो कम हो जाती है, और that prevent bleeding, यानी कि वो जो प्लेटलेट्स होता है जो उसको ब्लीड को प्रिवेंट करता है। It occur when the immune system mistakenly attack platelets. जैसे मैंने बताया था कि जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो बाय मिस्टेकली क्या करता है, हमारे प्लेटलेट्स में अटैक करता है, तो ये वाली प्रॉब्लम आती है थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पर्पुरा की, ठीक है। और जो ये जो होता है ल्यूपस फ्लेयर जो होता है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, एक होता है ल्यूपस फ्लेयर, ल्यूपर ल्यूपस फ्लेयर मतलब, तो ये क्या होता है कि ये एक ऐसी डिजीज़ एक्टिविटी होती है जिसमें कि disease activity increase in one or more organ symptom, मतलब हमारे को मतलब कोई ऐसी डिजीज़ कंडीशन ऐसी डेवलप हो जाती है किसी एक सिस्टम में या फिर ज़्यादा सिस्टम में, तो उसको बोलते हैं ल्यूपस फ्लेयर। तो उसमें भी रिस्क फैक्टर होता है ये जो कंडीशन है सिंड्रोम ये HELLP की, ठीक है। और जो थ्रोम्बोटिक जो थ्रोम्बोटिक साइटोपेनिक जो पर्पुरा होता है थ्रोम्बोसाइटोपेनिक जो पुरपुरा होता है उसमें जो होता है ये जो एक ब्लड डिसऑर्डर होता है that result the blood clot forming in small blood vessels जो होता है थ्रू आउट द बॉडी. तो ये एक कंडीशन होती है, तो इसके वजह से भी रिस्क, मतलब ये रिस्क फैक्टर है जिसकी वजह से ये कॉज होता है। अब हम देखते हैं इसके सिम्टम क्या होते हैं। इसके सिम्टम की आ, मतलब मैंने बोला ना जितने भी ये आपने इससे पहले जो ये देखी थी, ये जैसे फ्लू हो गया, गॉल ब्लैडर डिजीज़ हो गई, हेपेटाइटिस हो गई, इन सब में भी इसी टाइप के सिम्टम देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसलिए इसको मिसडायग्नोज भी कर लिया जाता है। तो abdominal chest pain, shoulder pain और specially in the thigh upper side, और नोजिया, वॉमिटिंग हो जाएगा, इंडाइजेशन एंड हेडेक होगा, देन पेन होगा, और uh, मतलब जब वो ब्रीथ करेंगे डीपली तो पेन भी फील होगा ब्रीथिंग के during the breathing, and bleeding होगी, चेंज होगा विज़न में, यानी कि विज़न में भी जो होती कमी आ जाएगी, स्वेलिंग होगी स्पेशली ऑफ द फेस और, और हैंड में ज़्यादा स्वेलिंग देखने को मिलेगी, और ब्रीदिंग भी वो ठीक से नहीं कर पाएगा, ब्रीथ उसकी शॉर्टनेस होगी, डिफ़िकल्टी होगी ब्रीदिंग में, और गैस्पिंग टाइप ऑफ ब्रीदिंग भी हो सकती है। तो ये वाली तो इसमें सिम्टम आते हैं। और कॉम्प्लिकेशन होते हैं डीआईसी। डीआईसी का मतलब होता है डी डिसएमिनेटेड इंट्रावास्कुलर कोगुलेशन, जो कि एक ब्लड डिसऑर्डर है, जो मैंने इससे पहले वाले जो हमने पढ़ा था एंटीपार्टम हेमरेज में हम इसे देख चुके हैं, तो आप इसमें समझ लीजिएगा। और जो प्लेसेंटल अब्रप्शो भी हम उसमें देख चुके हैं, वो ये इसके कॉम्प्लिकेशन होते हैं। किडनी फेलियर हो गया, पल्मोनरी एडिमा हो गया, ये इसके कॉम्प्लिकेशन होते हैं। यूजुअल ऑनसेट तो हमने पहले ही पढ़ लिया है कि जो last three month of pregnancy होता है तो उसमें इसका ऑनसेट स्टार्ट होता है, और shortly after the birth of child, तो जब बच्चे की बर्थ हो जाती है तो उसके भी कुछ टाइम बाद, मतलब जल्दी ही ये वाली प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है। इसके टाइप होते हैं दो तरीके से हम इसे बोल सकते हैं, कंप्लीट और इनकम्प्लीट। डायग्नोस इसका ब्लड टेस्ट ही होगा जिसमें कि सब ब्लड डिसऑर्डर देखने को मिलेगा। और जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस होते हैं इसके, जैसे मैंने बोला हाँ, वायरल हेपेटाइटिस, थ्रोम्बोटिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पुरपुरा और कोलेंजाइटिस हो गया, और हीमोलाइटिक यूरेमिक सिंड्रोम, ये इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस है। अगर इसका हम ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं तो जो हेल्प, ये जो HELLP SYNDROME की अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो ये इसमें हेल्पफुल होता है कि अगर इसको, इसमें ब्लड काफ़ी लॉस होगा तो ब्लड ट्रांसफ्यूज़न देंगे, अगर इसको अनीमिया को ट्रीट करना है तो इसको कंप्लीट ब्लडलेस बेड रेस्ट देंगे वुमेन को और प्रेग्नेंट वुमेन जो होती हैं, और उसको कंटिन्यूस मॉनिटरिंग में रखेंगे बेबी को और मदर को, ठीक है। उसकी एफ एच एस वगैरह लेते रहेंगे, एग्जामिन करते रहेंगे। और इसमें जो होता है ये मैग्नीशियम सल्फेट भी इसमें देते हैं, किसके लिए, प्रिवेंट सीजर्स के लिए, क्योंकि जब इसमें प्री एक्लेम्पसिया वाले भी देख, इसके बाद just pre eclampsia high blood pressure होगा तो प्री एक्लेम्पसिया कॉज होगा, तो उसको बचाने के लिए मैग्नीशियम सल्फेट भी दे सकते हैं। और ब्लड जो देते हैं मतलब, और जो ब्लड प्रेशर होता है उसकी मेडिकेशन दी जाती है क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर इसमें कॉज हो जाता है। और जो एंटी स्टेरॉइड जो कि सॉरी कॉर्टिको स्टेरॉइड जो होती है वो भी देना पड़ता है, ये लास्ट में जो लिखा हुआ है कॉर्टिको स्टेरॉइड देंगे किसके लिए, बच्चे के लंग को डेवलप करने के लिए, फुली डेवलप करने के लिए। तो thank you guys for watching this channel and please do like, share, comment and subscribe this channel and goodbye, take care.